Hello everyone, welcome to your own YouTube channel the mathematician show. Friends, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को manuu b.ed mathematics entrance exam से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने पॉलिटेक्निक जो कि डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग एग्ज़ाम है, उसका जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है उसके रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन दिया था, बताया था। और मैंने सबसे अहम जो बात उसमें बताया था कि इस इतना रैंक आने पर Darbhanga में Admission हो जाएगा और इतना रैंक आने पर आपको कौन सा सेंटर अलॉट होगा, ये मैंने बताया था। और ये बताया था कि टू फिफ्टी वन रैंक अगर आएगा आपका तो आपको Darbhanga में सीट अलॉट हो जाएगा और आपने जो भी इंजीनियरिंग फील्ड के लिए फर्स्ट प्रेफरेंस दिया होगा वो सीट आपको अलॉट होगा। और वैसा ही हुआ, कई बच्चे जो है कॉल करके मैसेज करके बता रहे हैं कि सर आपने जो बताया था वही हुआ। हालांकि मैंने ये भी बताया था कि 251 से ज़्यादा जिनका रैंक है उनका भी नाम First List में आएगा और उनका भी आ, हो सकता है कि उनको भी डिजायर्ड सीट मिल जाए। और ऐसा ही हुआ, 251 तक तो आया ही आया, ये तो कंफर्म मैंने बता दिया था। और उसके बाद जो है आ सकता है ये मैंने कहा था, और 350 तक बच्चों का Darbhanga मिला जो फर्स्ट प्रेफरेंस उन्होंने दिया था और जो सीट चुना था, दोनों एक साथ मैं बता रहा हूँ, ठीक है, दोनों चीज़ वही हुआ जो मैंने बताया था। तो इस वीडियो में हम लोग आते हैं अपने इस टॉपिक पे कि Mathematics B.Ed जो एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ है उसके रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूँ। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हर सेंटर पर कितने बच्चे ने Exam दिया, कितने बच्चे एबसेंट रहे, कितना रैंक आने पे कौन सा सेंटर मिलेगा और कितना रैंक वाले का First List में नाम आ जाएगा और कितने Rank पर Darbhanga में Admission हो जाएगा और First List में Darbhanga में नाम आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सेंटर वाइज जानेंगे कि किस सेंटर पे कितने बच्चों ने Exam दिया। आसनसोल, यहाँ 38 बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है इस सेंटर से और 8 बच्चे एबसेंट रहे हैं। औरंगाबाद से सेंटर से कोई भी बच्चा Exam नहीं दिया है। आजमगढ़, यहाँ से 4 बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया, एक एबसेंट रहा। बेंगलुरु से कोई भी बच्चा Exam नहीं दिया बेंगलुरु सेंटर से। उसके बाद भोपाल, 3 बच्चे ने इस सेंटर से Exam दिया है। उसके बाद कटक, इस सेंटर से एक बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। बीदर, यहाँ से कोई भी बच्चा जो है एंट्रेंस Exam नहीं दिया है इस सेंटर से। और टोटल मानू में जो है सो 18 सेंटर्स पे Exam होते हैं और 12 राज्य और एक दिल्ली एनसीआर मिला के टोटल 13 हैं, तो वहाँ एंट्रेंस Exam होता है। Darbhanga, सबसे ज़्यादा Darbhanga से 128 बच्चे ने manuu b.ed Mathematics में एडमिशन के लिए एंट्रेंस Exam दिया है। 20 बच्चे एब्सेंट भी रहे हैं और 128 बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। दिल्ली, यहाँ से 6 बच्चे ने Exam दिया है, 3 बच्चे जो है एब्सेंट रहे हैं। उसके बाद हैदराबाद, इस सेंटर से 13 बच्चों ने Exam दिया है और 3 बच्चे एब्सेंट रहे हैं। जम्मू और कड़प्पा, इन दोनों सेंटर से कोई भी Exam नहीं दिया है। अब आते हैं किशनगंज, इस सेंटर से 81 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है, ठीक है। उसके बाद लखनऊ, लखनऊ से टोटल 2 बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया और 2 एब्सेंट रहे हैं। नूह जो कि हरियाणा में है, यहाँ से एक बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है। पटना, पटना से Exam देने वालों की संख्या Darbhanga से भी ज़्यादा है, 133, ठीक है। इस सेंटर से 133 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया। उसके बाद रांची, झारखंड, 6 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया। संबल, यूपी, यहाँ से 2 बच्चे ने एंट्रेंस Exam दिया है और श्रीनगर से सेंटर से कोई भी बच्चा Exam नहीं दिया है। तो ये हम सेंटर वाइज अब जान चुके हैं कितने बच्चों ने Exam दिया और कितने बच्चे एब्सेंट रहे हैं। इससे क्या होगा, इससे आसानी होता है पता लगाने में कि कितना सेंटर पे कितना Rank आने पे कौन सा सीट, कौन से जगह पे सेंटर पे सीट अलॉट होगा, ठीक है। तो चलिए अब ये हम लोग स्टेट वाइज जानेंगे कि किस स्टेट से कितने बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है। पहले इसको मिटा देता हूँ। स्टेट वाइज में झारखंड, यहाँ से 6 बच्चों ने एंट्रेंस Exam दिया है एडमिशन के लिए। दिल्ली एनसीआर यहाँ से भी छः बच्चे एंट्रेंस Exam दिए हैं। उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा से एक बच्चा। उसके बाद आते हैं हरियाणा, हरियाणा से एक बच्चा है। कर्नाटक, यहाँ से कोई भी नहीं। उसके बाद महाराष्ट्र, यहाँ से भी कोई नहीं Exam दिए हैं। उसके बाद यूपी, आठ बच्चे एंट्रेंस Exam दिए हैं। जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ से भी कोई नहीं। उसके बाद वेस्ट बंगाल, यहाँ से थर्टी एट। मध्य प्रदेश तीन। बिहार, बिहार टोटल हो गया सभी सेंटर का मिला के थ्री हंड्रेड फोर्टी टू और तेलंगाना से थर्टीन यानी तेरह। टोटल हर स्टेट से इतने बच्चों ने Exam दिया है कुल मिला के। और टोटल Exam देने वाले बच्चों की संख्या आपको पता है कि फोर हंड्रेड एटीन है और टोटल सीट है वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री। अब हरियाणा में टोटल जो सीट है नूह में जो सेंटर है वहाँ सीट है थर्टीन, ठीक है, और Exam दिए हैं सिर्फ एक स्टूडेंट, तो आसानी से उनका Admission हो जाएगा और आस पड़ोस के राज्य का भी बच्चा वहाँ Admission ले सकता है। उसके बाद बीदर कर्नाटक में भी तेरह सीट है और वहाँ भी आसानी से Admission हो जाएगा क्योंकि वहाँ कोई बच्चा Exam ही नहीं दिए हैं। महाराष्ट्र औरंगाबाद में जो है सेंटर, वहाँ तेरह सीट है और कोई भी Exam नहीं दिया है। संबल में भी तेरह सीट है यूपी में, ठीक है, और वहाँ भी सिर्फ आठ ही बच्चे हैं, तो वहाँ जो आठों बच्चे हैं उनका Rank चाहे कितना भी हो, वो अगर फर्स्ट प्रेफरेंस दिए होंगे संबल को तो वहाँ Admission उनका हो जाएगा। सेम केस यहाँ हरियाणा वाले के साथ भी है। उसके बाद श्रीनगर, यहाँ भी तेरह सीट है, कोई बच्चा Exam नहीं दिया तो दूसरे राज्यों से बच्चे को यहाँ भेजा जाता है। उसके बाद वेस्ट बंगाल में कंपटीशन है थोड़ा, पच्चीस सीट है और अड़तीस बच्चे हैं, तो इन अड़तीस में जिनका अच्छा Rank होगा उनका Admission हो जाएगा। उसके बाद भोपाल, यहाँ भी पच्चीस सीट तीन बच्चा, आसानी से Admission होगा चाहे Rank कितना भी रहे, फर्स्ट प्रेफरेंस अगर दिए होंगे वो भोपाल। उसके बाद Darbhanga, Darbhanga में 25 सीट है और टोटल बच्चे हैं 342 Candidates हैं जिन्होंने Exam दिया। हैदराबाद में तेलंगाना 25 सीट और 13 बच्चे, तो यहाँ भी आसानी से Admission हो जाएगा और दूसरे आस पड़ोस के राज्यों का भी बच्चे का Admission यहाँ हो जाएगा। यहाँ बिहार में जो है सो सबसे ज़्यादा रश है और सीट सबसे कम है। तो अब जान लेते हैं कि First List में दरभंगा में किसको सीट अलॉट होगा और कितना Rank आने पर दरभंगा में Admission Confirm हो जाएगा। देखिए, अगर आपका Rank 33, ठीक है, या उससे कम है तो आपका Admission दरभंगा में हो जाएगा। आंख बंद करके आराम से सोए रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम पक्का हो जाएगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, ठीक है, जनरल हो, ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, ईडब्ल्यूएस हो, कोई भी हो, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि टोटल सीट दरभंगा में 25 है और मैं कह रहा हूँ कि 33 यानी 33 Rank वाले का कंफर्म हो जाएगा। तो ये मैं कंफर्म बता रहा हूँ। इसके बाद भी ऐसे लोग होंगे जिनका Rank इससे ज़्यादा होगा और First List में उनका नाम आ जाएगा और दरभंगा सीट अलॉट हो जाएगा। वो कैसे लोग होंगे? तो वो किसी स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग करते होंगे, ठीक है, जैसे कि ओबीसी वुमेन होगा, ठीक है, या फिर ईडब्ल्यूएस होगा, या फिर ईडब्ल्यूएस वुमेन होगा, या फिर पीडब्ल्यूडी होगा, है ना, इस तरह का, या फिर एनसीसी होगा, इस तरह का खेल वाला कोटा होगा, इस तरह के लोगों का Rank ज़्यादा भी होगा तो आ सकता है दरभंगा अलॉट हो सकता है First List में। लेकिन 33 तक जिसका भी Rank है या उससे कम है तो एकदम कंफर्म मानिए कि आपका Admission दरभंगा में हो जाएगा। पहला लिस्ट जो आएगा उसमें आपका नाम होगा और आप आराम से टेंशन नहीं लीजिए, आपका Admission हो जाएगा। लेकिन इससे ज़्यादा जो Rank होगा उसका भी आ सकता है अगर वो स्पेशल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे होंगे, ठीक है, ओबीसी वुमेन हो या ईडब्ल्यूएस हो या फिर ईडब्ल्यूएस वुमेन हो, ठीक है, इस तरह का जो भी होगा, पीडब्ल्यूडी हो, इसका आ सकता है First List में नाम। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने साथ ही दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि उनका भी कन्फ्यूज़न दूर हो सके। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thanks for watching.